नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्टडी फॉर UPSC PCS में स्वागत है। Economics का छठा lecture है ये। इससे पहले पांच lecture कंप्लीट हो चुके हैं, जिसको जाके आपको देखना ही देखना है, नहीं तो आपको आगे का समझ में नहीं आएगा। पिछले lecture में मैंने बैंकिंग के इतिहास को कंप्लीट करा दिया था, हिस्ट्री। उसमें से आपके प्रीलियम एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं, तो उसको जाके आप जरूर कंप्लीट कीजिए। आज हम क्या पढ़ेंगे, बैंकिंग के प्रकार पढ़ेंगे, और समझने वाला जो आज टॉपिक है वो दो है। एक है मुद्रास्फीति को समझेंगे और पीपीपी को समझेंगे, है ना, परचेजिंग पावर पैरिटी समझेंगे। हम आप, मैं आपको बताऊंगा कि कैसे हमारी इकोनॉमी जो भारत की है वो दुनिया में तीसरे नंबर की सबसे बड़ी इकोनॉमी है, थर्ड इकोनॉमी है हम पीपीपी के आधार पर, और यूपीएससी के क्वेश्चन मैं बता रहा हूँ, तो इसको भी आज हम लोग समझेंगे। ओके, तो शुरू करते हैं इस यहाँ से। उससे पहले एक चीज़ को लेकर बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन हो रहा है लोगों में, उसके लिए बस एक मिनट लूँगा मैं, ज़्यादा उस पर बात नहीं करेंगे। आज ये lecture Economics का है कि एक दैनिक भास्कर का वो न्यूज़ कटिंग तैर रहा है, सब जगह सब सेंड कर रहे हैं, मुझे भी कर रहे हैं ग्रुप में भी, कि 20 और 22 को ही एग्ज़ाम होगा। तो कब मैंने मना, मना किया कि 20 और 22 को एग्ज़ाम नहीं होगा? आयोग ने कब मना किया? कभी भी नहीं मना किया। आप लोगों ने मन में गढ़ा है। हाँ, मैंने हमेशा ये बोला है कि 50% चांस है कि हो सकता है, है ना। तो आपको, अ, पीटी के हिसाब से तैयारी करते ही रहना है, 60-40 के रेशियो में तैयारी करना है, यानी कि 60% प्री के लिए आप ध्यान दीजिए और 40% मेंस के लिए ध्यान दीजिए, जिससे आपको बोरियत ना हो, है ना। एक रिदम बना हुआ रहे आपकी पढ़ाई में। पीटी की तैयारी मत छोड़ना। आयोग का सर घूमा हुआ है, पता नहीं हर रोज़ ही कन्फ्यूजन क्रिएट करने के लिए कुछ ना कुछ न्यूज़ वो लोग फैला रहे हैं, बोल रहे हैं कि 13 सितंबर तक एडमिट कार्ड आ जाएगा। तो जो भी हो, आपको हर सिचुएशन के लिए तैयार रहना होगा। चलिए शुरू करते हैं आज का lecture. ओके, बैंकिंग का इतिहास मैंने बता दिया था। सबसे पहली चीज़ मुझे कोई भी ये बताए कि बैंक काम क्या करते हैं, है ना। देखो, इतिहास में जब प्राचीन भारत पढ़ोगे ना, तो श्रेणी संगठन होते थे। क्या बोल रहा हूँ मैं? श्रेणी संगठन होते थे जो बैंकिंग का काम करते थे। श्रेणी संगठन क्या हो गया? जैसे आज का फिक्की वगैरह है ना, फिक्की क्या करता है आज का? व्यापारिक संगठन है ये। तो ये जो आज है फिक्की, उस समय में श्रेणी संगठन कहलाते थे और ये लोग बैंकिंग का काम करते थे, अपना मुद्रा भी छापते थे, अलग-अलग चीज़ों का काम करते थे। फिर मध्यकाल में एक इस्लामिक बैंक की परिकल्पना आती है। इस्लामिक बैंक की क्या खासियत होती है, ध्यान रखना, ये पूछता है इसलिए। इसमें ब्याज नहीं लिया जाता है, ना तो लिया जाता है और ना, अ, सूद पर पैसा लगाया जाता है, मतलब सूद वसूली नहीं होती। इसमें जितना पैसा आपको ऋण देगा उतना ही पैसा वापस होती है, क्योंकि सूद को हराम माना जाता है इस्लामिक में, है ना। तो ये चीज़ें होती हैं। ये मैंने थोड़ा सा आपको हिस्ट्री दिया है। आज के रूप में मुख्य रूप से चलते हैं कि बैंक है एक। क्वेश्चन ध्यान से देखना, क्वेश्चन सॉल्व होगा इससे। यूपीएससी की मैं बात कर रहा हूँ, Bpsc का तो छोड़ ही दो, Bpsc के क्वेश्चन के साथ आप लोग खेलोगे इसके पढ़ने के बाद, है ना। कोई बैंक है, ये व्यक्ति है, क्या करेगा ये बैंक है ये, है ना। ये गया ये व्यक्ति, इसने यहाँ पर पैसा जमा कराया, तो क्या होगा, ये जो पैसा इसके पास जमा है बैंक के पास, ये बैंक को सुरक्षित रखना होगा अपने पास, भले ही उस पर ब्याज दे या ना दे। ब्याज पर नहीं आया हूँ अभी मैं, अभी मैं बस एक बैंक की बात कर रहा हूँ। जो एक बैंक है उसमें एक व्यक्ति है ए, जो पैसा जमा करने गया, बैंक की लाइबिलिटी क्या होगी कि इस पैसा को ये सुरक्षित रखे और जब ये पैसा मांगे तो उसको वापस किया जाए। यानी कि बैंक में जितना भी आप पैसा जमा करते हैं, जो भी कुछ आप जमा करते हैं बैंक में, वो सब क्या है, बैंक की लाइबिलिटी है। लाइबिलिटी मतलब देयता बनता है, उसको उसको सुरक्षित करके रखना है। ये बैंक पर एक भार है, ये बैंक की एक जिम्मेवारी हो गई। अब समान, अभी समझ, समझ जाओगे, जिम्मेवारी हो गई इसकी कि इसको ये पैसा संभाल के रखना होगा, समझ रहे हो ना। तो ये लाइबिलिटी हुई बैंक की। यूपीएससी का क्वेश्चन मैं बता रहा हूँ आपको, समझ में आ गई बात। अब बैंक है, बैंक ने आपको ए को क्या किया, ऋण दिया, कर्ज दिया, है ना। इस कर्ज पर बैंक क्या वसूलेगा, ब्याज वसूलेगा। ब्याज ले रहा है बैंक ए से, जितना भी ले रहा है, पाँच परसेंट ले, दस परसेंट ले, बीस परसेंट ले, कुछ भी ब्याज ले। बैंक क्या कर रहा है, ब्याज से पैसा कमा रहा है। यानी कि बैंक की पूंजी क्या हुई, बैंक का पूंजी क्या हुआ, जो आपको ऋण देती है ना, जो हाउस लोन लेते हो या गाड़ी के लिए ऋण लेते हो या किसी भी चीज़ के लिए आप एजुकेशन लोन लेते हो, वो जो आपको लोन दे रहा है ना, वही है बैंक का क्या, कैपिटल। यानी कि बैंक की पूंजी क्या है, जो कर्ज देती है आपको, उसी से वो कमाती है। बैंक की लाइबिलिटी क्या है, जिम्मेवारी क्या है, जो आप बैंक में पैसा जमा करते हो वो बैंक की जिम्मेवारी है। ये दो चीज़ क्लियर हो गया। यानी कि एक समोसा दुकान वाला है, वो समोसा बेच रहा है, तो उसकी पूंजी क्या है, वो समोसा है जो बना के वो बेच रहा है, उसी से तो वो कमा रहा है ना। समझ रहे हो ना मैं क्या कह रहा हूँ, है ना। तो पूंजी क्या होती है, जिस चीज़ से अर्निंग होती है किसी की भी, है ना, तो वही पूंजी कहलाती है। तो बैंक की पूंजी क्या होती है, तो जो कर्ज देती है, जो ऋण देती है ना आपको, वही बैंक की पूंजी होती है मूल रूप से। यहाँ तक बात में समझ में आई। और ये मैंने क्या आपको बता दिया, ये यूपीएससी 2019 का पेपर उठा कर देखो प्री का, उसमें क्वेश्चन आया हुआ है कि निम्न से कौन सी बैंक की पूंजी होती है।
बैंक की पूंजी क्या है? तो ऋण है। जो बैंक ऋण बांटती है ना, वही है बैंक की पूंजी। यहाँ क्लियर हो गया। यहाँ तक कोई सी समस्या? बैंक का बिल्कुल बेसिक था कि बैंक की पूंजी क्या होती है और बैंक की जिम्मेवारी क्या होती है। जो भी आप बैंक में जमा करने जाते हैं पैसे, वो बैंक की जिम्मेवारी है, उस पर आपको इसीलिए कम इंटरेस्ट देता है, एक परसेंट, दो परसेंट, तीन परसेंट का, ज़्यादा ज़्यादा। लेकिन जब आप बैंक से ऋण लेते हो तो उस पर वो पाँच से लेकर आठ परसेंट तक, नौ परसेंट तक, दस परसेंट तक ब्याज लगाती है अलग अलग ऋण के लिए। ये क्या है? ये बैंक की अर्निंग है। पूंजी और जिम्मेवारी समझ में आ गई बैंक की। कैपिटल क्या होता है बैंक के लिए और बैंक के लिए लाइबिलिटी क्या होती है, ये बात समझ में आ गई होगी। अब चलते हैं बैंकों के प्रकार पर। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है बैंकों का प्रकार आपके लिए। ओके, बैंकों को दो भाग में बांटा गया है भारत में। यहाँ से थोड़ा सा फैक्ट है, उसके बाद मुद्रास्फीति पर चलेंगे। दो भाग है इसके, एक होता है अनुसूचित, एक होता है गैर अनुसूचित। इसकी हम बात नहीं करेंगे, इसकी कभी और बात करेंगे। ओके, अनुसूचित जो बैंक होते हैं इसको भी तीन भागों में बांटा गया है। एक होता है वाणिज्यिक, वाणिज्यिक, दूसरा होती है सहकारी, तीसरी क्या होती है, ये सब पूछता है आपको R R B, rural regional bank जो होते हैं। समझ में आ गई बात। वाणिज्यिक बैंक ही आपने सबसे ज़्यादा देखे होंगे, वाणिज्यिक बैंक ही आपके आस पड़ोस में होते हैं सारे। इसको भी दो भाग में बांट देते हैं लोग, एक होता है सरकारी और एक क्या होता है प्राइवेट या निजी। क्या बोलते हैं इसको? एक होता है सरकारी और एक क्या हो जाती है निजी, ओके, प्राइवेट जिसको बोलते हैं, है ना। सरकारी के उदाहरण क्या सब हो गए, जितने भी आपने आस पड़ोस में बैंक देखे होंगे, मैक्स वन, पी एन बी ले लो, एस बी आई हो गई, या और भी कोई सा भी बैंक, बड़े बड़े बैंक जो भी आप देखते हो अपने आस पड़ोस। निजी में कौन सी हो गई, एच डी एफ सी, ये भारत की सबसे बड़ी प्राइवेट बैंक है, ये भी पूछ सकता है आपसे। आई सी आई सी आई सी आई, ऐसे ही करके क्या पूरा उसका बहुत सारे आई सी आई सी है उसमें, आई सी आई सी आई है, ऐसे ही है ना। तो ये ब्रांच के मामले में ना, देखो ये कैपिटल के मामले में, मतलब कारोबार के मामले में एच डी एफ सी सबसे बड़ा प्राइवेट बैंक है भारत का, लेकिन ब्रांच के मामले में सबसे ज़्यादा किसकी है, आई सी आई सी आई की, है ना। तो आई सी आई सी बैंक हो गई, और प्राइवेट बैंक के उदाहरण दे दिए मैंने, सरकारी बैंक के उदाहरण दे दिए मैंने, पी एन बी और ये सब। अब क्या होते हैं अनुसूचित बैंक, कहते किसको हैं? अगर आपसे कोई ये पूछेगा तो आप क्या बोलेगा, आपको बोलना है कि R B I, reserve bank of India act 1934 के द्वारा अनुशासित होते हैं ये। 1934 एक्ट आरबीआई का जो है उसके द्वारा गवर्निंग जो बैंक होते हैं उन्हीं को अनुसूचित बैंक कहा जाता है। आरबीआई का अनुसूची में किसमें? सेकंड अनुसूची में रखा गया है अनुसूचित बैंकों को। समझ में आ गई बात? सहकारी बैंक क्या होते हैं? ये मूल रूप से सेवा के लिए काम करते हैं, लाभ के लिए काम नहीं करते हैं। सहकारी बैंक ये होते हैं, ओके। और ये नाबार्ड कंट्रोल करता है इसको आंशिक रूप से। कौन कंट्रोल करता है? नाबार्ड। और नाबार्ड के माई बाप कौन होते हैं? तो आरबीआई। भारत में बैंकिंग का माई बाप तो एक ही है, आरबीआई ही है। रूरल रीजनल बैंक होते हैं, इसको 1975 में ग्रामीण क्षेत्रों में इंक्लूजन लाने के लिए, इंक्लूजन का मतलब क्या होता है, ग्रामीण क्षेत्र में लोन बांटने के लिए इसकी स्थापना की गई थी, है ना। 1975 के 2 अक्टूबर को की गई थी, ओके। इसमें क्या सब होता है भाई? तो आरआरबी में पचास परसेंट, पैंतीस परसेंट, पचास पैंतीस और पंद्रह परसेंट इसी की देयता होती है, है ना। पचास परसेंट किसकी होती है? तो पचास परसेंट होता है राज्य सरकार, सेंट्रल गवर्नमेंट का, पैंतीस परसेंट होता है स्पॉन्सर बैंक का, पंद्रह परसेंट होता है स्टेट गवर्नमेंट का, ओके। यही होता है इसमें, और इसके अलावा तो नहीं होता है। एक मिनट रुक जाओ, मैं एक बार कंफर्म कर लेता हूँ। हाँ, तो ये ठीक है, यही होता है। आरआरबी में अगर सौ रुपये का उसका मार्केट है तो पचास रुपये उसमें सेंट्रल गवर्नमेंट देगी, पैंतीस रुपये स्पॉन्सर बैंक देगी। कोई भी बैंक जो आरआरबी होती है ना, वो किसी न किसी एक स्पॉन्सर बैंक से जुड़ी हुई होती है। और पंद्रह जो परसेंट होगा उसमें पंद्रह रुपया वो स्टेट गवर्नमेंट लगाएगी। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ है, आपको समझने वाली बात यह है, आपके लिए फैक्ट भी है और ये पूछा भी है Bpsc में। क्या पूछा था? Bpsc ने पूछा था कि इसको बंद करने की सिफारिश किस आयोग ने की थी। इसको बंद कर दिया गया, अब नए आरआरबी की स्थापना नहीं होती है। भारत में करीब में चौदह हैं या अट्ठाईस हैं, फैक्ट देख लेना, इतने ही आरआरबी बचे हैं, सबको मर्ज कर दिया गया जितने भी थे। तो केलकर समिति, केलकर समिति ने इसको बंद करने की सिफारिश की थी कि इसको बंद कर दिया जाए। इसमें बहुत ज़्यादा एनपीए क्रिएट हो रहे थे। एनपीए क्या होते हैं? नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स होते हैं, ऐसे एसेट्स जो किसी काम के बैंक के नहीं रह जाते हैं। तो आपको समझ में आ गई बैंकिंग कितने तरह की होती है। भारत में बैंक अनुसूचित और गैर अनुसूचित दोनों हैं। अनुसूचित को वाणिज्यिक, सहकारी और आरआरबी तीन भागों में बांटा जाता है। वाणिज्यिक जो इसको कॉमर्शियल बैंक बोलते हैं, जो क्या करती है, जो सिर्फ और सिर्फ फायदे के लिए काम करती है। चालीस परसेंट के करीब में ये ऋण बांटती है प्राथमिक क्षेत्र को, उसको छोड़कर, उसको हम लोग आगे पढ़ेंगे। तो वाणिज्यिक बैंक जो होती है वो दो तरीके की होती है, सरकारी होती है, निजी होती है। सरकारी में पीएनबी, एसबीआई, देना बैंक, उसके बाद से और भी इलाहाबाद बैंक, जो, जो भी बैंक आप देखते होंगे आस पड़ोस, वो सारे सरकारी, सरकारी होते हैं। निजी होते हैं जैसे एचडीएफसी हो गई, आईसीआईसी हो गई, और भी आपको जो भी पता होगा वो सारे निजी बैंक होते हैं। फिर मैंने आपको आरआरबी बताया कि पचास, पैंतीस और पैंतीस, पंद्रह परसेंट का होता है। इसको जरूर ध्यान में रखना, लिख के रख लेना, स्टेट PCS में और यूपीएससी में भी ये चीज़ पूछता है। उन्नीस सौ पचहत्तर में इसकी स्थापना हुई थी इंदिरा गांधी की सरकार में, जब इमरजेंसी लगा हुआ था देश में।
उससे पहले मैंने आपको बता दिया कि बैंकिंग जो होती है, बैंकिंग संरचना काम कैसे करती है, मैंने आपको ये बताया। और बताया कि सैन्य संगठन प्राचीन भारत में पढ़ोगे एंशियंट हिस्ट्री में, तो वहाँ पर सैन्य संगठन मिलते हैं, वैदिक और उत्तर वैदिक दोनों काल में मिलते हैं। तो इतना पुराना बैंकिंग का इतिहास है। थोड़ा सा इस्लामिक बैंक के बारे में एक मतलब आइडिया दिया है क्या होता है। फिर मैंने आपको बैंक की लाइबिलिटी क्या होती है और पूंजी क्या होता है किसी भी बैंक का, वो बताया है। इसको क्लियर रखना, अपने माइंडसेट बना के बिल्कुल क्लियर रखना, पूंजी क्या होती है बैंक की और लाइबिलिटी क्या होती है। अगर ये क्लियर रहा तो आपको आगे दिक्कतें नहीं होंगी। अब आगे चलते हैं, जल्दी से चलते हैं क्योंकि बहुत सारा कुछ पढ़ना है आज। ओके, तो उसके बाद है कि आरबीआई, आरबीआई के बारे में थोड़ा सा जानते हैं क्या है ये। तो उन्नीस सौ चौ-, उन्नीस सौ चौंतीस में आ, इसकी आ, कमीशन बनी थी, उसके बाद से उन्नीस सौ चौंतीस नहीं पैंतीस में बनी है, इसकी स्थापना हुई है, उन्नीस सौ पैंतीस में स्थापना हुई है। डॉक्टर अंबेडकर जी का बड़ा योगदान है इसकी स्थापना में। आप बोलोगे ये क्या बोल दिया, आज तक नहीं पता होगा आप लोगों को, मैं आज ही बता रहा हूँ, आज से नोट करके रख लेना, जब पता चले तभी नोट कर लो, है ना। पता है मुझे इसलिए बता रहा हूँ। डॉक्टर अंबेडकर जी ने जो हिल्टन यंग कमीशन बनी थी ना, हिल्टन यंग समिति कब बनी थी ये? 1926 में बनी थी। 1926 में इसको बनाया गया था कि भारत में पैसे का प्रबंधन, वित्तीय प्रबंधन कैसे किया जाए, इसके लिए इसके सामने डॉक्टर अंबेडकर ने रखा था कि भारत में एक रेगुलेटिंग बॉडी होना चाहिए। मैंने क्या शब्द यूज किया? रेगुलेशन। किसका रेगुलेशन? रेगुलेशन का मतलब क्या होता है? रेगुलेशन का मतलब होता है रेगुलेट करना, उसी के लिए नियम कायदे बनाना। बैंकों का, बैंकों को रेगुलेट करना है, इसके लिए एक बॉडी होनी चाहिए आरबीआई नामक। तो 1935 में, 1935 में इसकी स्थापना की गई थी आरबीआई की, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की। ओके, लेकिन ये इस समय भी निजी हाथों में ही था। तो 1949 ईस्वी में इसका राष्ट्रीयकरण किया गया है। 1949 में आरबीआई का राष्ट्रीयकरण किया गया। भारत का पहला राष्ट्रीयकरण, अगर पिछला लेक्चर आपने देखा होगा तो आपको पता होगा, 1949 में आरबीआई का राष्ट्रीयकरण किया गया। आपके लिए कुछ फैक्ट क्या है, इसके फर्स्ट जो गवर्नर थे वो कौन थे? इसके फर्स्ट गवर्नर थे ओ स्मिथ। नोट डाउन करके रख लेना, आपको काम आएगा। स्वतंत्र भारत के कौन है? तो जब भारत इंडिपेंडेंट हो गया है तो उसके बाद कौन बने हैं? तो C D Deshmukh. Okay, C D Deshmukh इसके स्वतंत्र भारत के पहले गवर्नर जनरल बने। स्वतंत्रता के बाद कौन बने हैं? तो स्वतंत्रता के बाद सी डी देशमुख जी सबसे पहले गवर्नर बने हैं। ओके, स्वतंत्रता के बाद, स्वतंत्रता के पश्चात लिख दो तो इसके बाद सी डी देशमुख। ये मैं बार बार इसलिए कह रहा हूँ, बहुत बार पूछा है यार आपके एग्जाम में, बहुत बार पूछा है। वर्तमान कौन है? तो शक्तिकांत दास हैं, पता ही आपको। ओके, आरबीआई काम कैसे करता है थोड़ा सा इसको देख लेते हैं, और अगर समय बचा तो मुद्रास्फीति तो जरूर मैं आज ही आपको पढ़ा दूंगा, नहीं तो मुद्रास्फीति बैंकिंग मौद्रिक नीति के साथ, मौद्रिक नीति के साथ सबसे अच्छा होता है। आरबीआई काम कैसे करता है ये आपसे पूछता है। एक होता है इसका सरकारी निदेशक, ओके, और गैर सरकारी निदेशक, गैर सरकारी निदेशक, इन सबको नोट डाउन करना, ये आपके बहुत काम की चीज़ है। ओके, उसके बाद से क्या होता है, मुख्य रूप से गैर सरकारी निदेशक जो होता है वही उसी के अंदर काम करती है मुख्य रूप से, और कुछ नहीं होता, बस यही लोग मिलकर चलाते हैं। इसमें कौन होते हैं, इसमें एक गवर्नर होता है और चार उसके उप गवर्नर होते हैं, है ना, तो पांच लोगों की बॉडी होती है ये। गैर सरकारी निदेशक में सोलह लोग होते हैं, जिसमें क्या होता है ना, सरकार द्वारा नामित होते हैं ग्यारह लोग के करीब, और चार स्थानीय बोर्ड में से एक एक आते हैं, है ना। तो बारह या ग्यारह कभी कभी नामित होता है, अलग अलग हो जाती है संख्या, ग्यारह बारह प्लस और चार होते हैं। चार जो अलग अलग इसके आरबीआई के बोर्ड है ना भारत में बने हुए, जैसे चेन्नई बोर्ड है, एक अलग अलग बोर्ड है इसके देश में। आपको पता है देश में छब्बीस आरबीआई के ब्रांच हैं लगभग, मैं सारे राज्यों के लगभग में मैं कह रहा हूँ, लगभग में जहाँ भी इसकी ब्रांचेज होती हैं राज्य की राजधानी में होती है, जैसे पटना में आप जाके देख सकते हो, पटना में होगा या लखनऊ में होगा, तो उनके जो निदेशक होते हैं ना चार, उनको भी रीजनल को शामिल किया जाता है इसमें। क्या हमारे काम की है ये? नहीं है। हमारे काम की कौन सी चीज़ है? हमारे काम की चीज़ है ये, इसका कार्य क्या है? आरबीआई का कार्य बहुत बार पूछा है। पहला, नोट जारी करना। दूसरा, मौद्रिक नीति, यही सबसे इंपॉर्टेंट है, इसी को हम लोग कल पढ़ेंगे। मौद्रिक नीति ये क्या है? ये भारत में पैसों की एक नदी बह रही है जिसको कंट्रोल करती है आरबीआई। एक बार नल बंद कर देती है पैसे रुक जाते हैं, नल खोल देती है पैसे बहने लग जाते हैं। कल मैं बताऊंगा आपको। तीसरा, वित्तीय प्रबंधन, है ना, रेगुलेशन, ये सारे काम कौन करती है? आरबीआई करती है। चौथा, विदेशी मुद्रा का प्रबंधन, ये पूछता है, यूपीएससी ने पूछ लिया है यार सीधा सीधा कि विदेशी मुद्रा का प्रबंधन निम्न से कौन करता है? प्रबंधन, मैनेजमेंट जिसको बोलते हैं। उसके बाद से सरकार का बैंकर होता है, सरकार का बैंक, सरकार बोले तो भारत सरकार क्या नहीं, सेंट्रल प्लस स्टेट गवर्नमेंट दोनों, दोनों का बैंकर कौन होगा? आरबीआई होगा। छठा काम क्या होता है? बैंकों का बैंक होता है, बैंकों का बैंक भी होता है आरबीआई। तो इतना सारा काम हो गया इसका। ओके, समझ में आ गई बात। आरबीआई का स्थापना मैंने आपको बता दिया, आरबीआई स्थापित कब हुआ था और उसके कौन कौन, हिल्टन यंग कमेटी को जरूर याद में रखना, हिल्टन यंग समिति, इसको जरूर ध्यान में रखना। उसके बाद से उन्नीस सौ छब्बीस में ये बनी थी समिति। डॉक्टर अंबेडकर ने जी इसके सामने सिफारिश की थी कि भारत में एक रेगुलेटिंग बॉडी जरूर होनी चाहिए। रेगुलेटिंग बॉडी क्या करेगी? तो सारे बैंकों का रेगुलेशन करेगी। बैंक कोई भी जो होते हैं देश में अनुसूचित बैंक, अनुसूचित बैंक कोई भी होगा भारत में वो उसी के अंदर में काम करेगा, चाहे विदेशी बैंक भी अगर भारत में आएंगे तो उसको आरबीआई का रेगुलेशन मानना ही पड़ेगा। 1935 में इसकी स्थापना हुई है। पहले गवर्नर ओ स्मिथ हैं। स्वतंत्रता के पश्चात सी डी देशमुख इसके गवर्नर बने हैं। और आरबीआई में सरकारी निदेशक होते हैं 5 और गैर सरकारी निदेशक 16 होते हैं। कल मैं आपको मौद्रिक नीति सब के बारे में बताऊंगा। ओके, आज अब चलते हैं आज का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक। कौन सा टॉपिक है आज का सबसे इंपॉर्टेंट? तो एक है मुद्रास्फीति। इसको क्या कहा जाता है मुद्रास्फीति को अंग्रेजी में? अगर इंग्लिश मीडियम में आपको प्रॉब्लम आ रहा हो तो इन्फ्लेशन। ओके, क्या कहा जाता है? इन्फ्लेशन कहा जाता है। ओके, इन्फ्लेशन कहा जाता है। स्पष्ट शब्दों में कह रहा हूं, इन्फ्लेशन, मुद्रास्फीति। इसको मैं अभी से शॉर्ट के लिए I N F लिख लेता हूं क्योंकि बार बार लिखना पड़ेगा, समय जाएगा। इन्फ्लेशन क्या होता है? ओके, अगर आपको कोई डेफिनेशन पूछेगा तो एक डेफिनेशन भी पता होना चाहिए। मैं एक बार किताब में दिखा देता हूँ डेफिनेशन, उसके बाद मैं समझा दूंगा सामान्य शब्दों में। यहाँ पर देखो क्या लिखा हुआ है, जब अर्थव्यवस्था में वस्तुओं एवं सेवाओं की आपूर्ति की अपेक्षा मुद्रा की आपूर्ति अधिक हो जाती है, अर्थात वस्तुओं सेवाओं की आपूर्ति की अपेक्षा उसकी मांग अधिक हो, तो कीमतें सतत रूप से बढ़ती हैं, मुद्रा का मूल्य घटता है, जिसे मुद्रास्फीति कहा जाता है। मुझे पता है किसी को कुछ समझ समझ में नहीं आया होगा, मैंने बस डेफिनेशन के लिए दिखाया है। आपको इसको नोट डाउन करना होगा तो वीडियो पॉज करके नोट डाउन कर लेना उसको। जैसे आम है, सामान्य शब्दों में लेकर चलते हैं, 2021 ईस्वी दिसंबर महीना, कौन सा चीज़ लेने गए तुम? चलो तुम क्या बोलूँ मैं, कोई सब्जी लेने गए तुम, वेजिटेबल लेने गए, आलू लिया, प्याज लिया, 100 रुपये का, ठीक। 2022 अक्टूबर फिर से गए तुम यही सब सामान लेने के लिए, उतना ही अमाउंट में, आलू लिया, प्याज लिया। ये सामान तुम्हें आज मिलेगा कितना में? 110 रुपये में। सामान तो वही है, 10 रुपये कीमत क्यों? हमारे पैसे की परचेजिंग, हमारे पैसे की खरीदने की शक्ति, हमारे पैसे की खरीदने की शक्ति कम हो गई है, इसीलिए 110 रुपये का मुझे सामान मिला है जो 100 रुपये का पिछली बार मिला था। यानी कि पिछले बार जो 5 आम 10 रुपये का मिल रहा था, इस बार 5 आम 12 रुपये का मिल रहा है। ये 2 रुपया क्या है? ये 2 रुपया ही इन्फ्लेशन कहलाता है।
समझ में आ गई बात? इन्फ्लेशन किसको कहते हैं? मुद्रास्फीति, मुद्रास्फीति, मुद्रास्फीति सर्च करके देखना। मुद्रा का मतलब तो पैसा होता है, स्फीति का मतलब पता है क्या होता है? वृद्धि, ग्रोथ। सप्लाई और डिमांड, दो चीजें मैंने पहले ही दिन ही बताया था। जिस चीज की सप्लाई ज्यादा होगी, डिमांड कम होगी, सप्लाई ज़्यादा डिमांड कम, यानी कि मान लो खूब सारा आम उपज गया आपके बगीचे में, खूब सारा धान उपज गया आपके खेत में, धान की कीमत क्या हो जाती है? गिर जाती है, है ना। मान लो जैसे इस बार सूखा पड़ा है, धान की कम उपज हुई है, गेहूं की कम उपज होगी, तो क्या हो जाएगा? डिमांड तो उतना ही रहने वाला है, तो दाम बढ़ जाएगा, कॉस्ट बढ़ जाएगा। सप्लाई कम, डिमांड ज़्यादा। किसी भी चीज़ का देखो, कोई भी रेयर चीज़, हीरा इतना महंगा क्यों मिलता है? क्योंकि जितना उसका डिमांड है उतना ज़्यादा उसका सप्लाई नहीं है, सीधी सी बात है। मिट्टी क्यों हर जगह पड़ी मिलती है, कोई भी किसी को दाम नहीं देता मिट्टी खरीदने के लिए, क्यों? तो क्योंकि वो सब जगह उपलब्ध है, उसकी सप्लाई ज़्यादा है। सप्लाई डिमांड ही होता है मुख्य रूप से मुद्रास्फीति। तो मुद्रा की सप्लाई, मुद्रा की सप्लाई, मुद्रा की क्या बोलते हैं उसको, सप्लाई अगर ज़्यादा होगी, समझ रहे हो ना मैं क्या कह रहा हूँ, और डिमांड कम होगी तो क्या हो जाएगा? मार्केट में पैसा ज़्यादा आ जाएगा, तो मुद्रास्फीति हो जाएगा। सबके हाथ में लाख लाख रुपए दे दो तो क्या हो जाएगा? मुद्रास्फीति की कंडीशन आ जाएगी। मुद्रास्फीति समझ में आई होगी, थोड़ी बहुत तो समझ में आई ही होगी, बाकी कल तो मैं क्लियर करूंगा ही। तो मैंने क्या बोला कि मुद्रा की मार्केट में, मार्केट का मतलब सबसे पहले क्या होता है यार, लोग समझते ही नहीं। मार्केट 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 में बार बार कह रहा हूँ। एक है भाई साहब आरबीआई, ओके, ये सारे हैं बैंक देश के, और ये अपना पूरा भारत है। आरबीआई ने क्या किया, पाँच सौ रुपये नोट छाप दिया, बैंकों को दे दिया। बैंकों ने क्या किया, ये आरबीएस जैसे ही बाहर आया, यानी कि कहाँ पर आ गया, ये कहलाता है मार्केट। बैंकों के पास आके बैंक क्या करेंगे, उसको अपने जेब में रखेंगे क्या? नहीं, वो ऋण दे देंगे, उद्योगपतियों को ऋण देंगे, बोलेंगे हाँ भाई तुम बिल्डिंग बनाओ जाके, हाँ तुम कार खरीदो जाके, हाँ तुम जाओ उत्पादन करो, बहुत सारा खेत में उपजाओ आलू, उसके चिप्स बना के बेचो। ये सब क्या होगा, ये सब जब उद्योगपति अपने पास पैसा लेके आएंगे तो मान लो उन्होंने बिल्डिंग खरीद करनी शुरू की, सोसाइटी बनानी शुरू की, या कार बना उत्पादन शुरू किया, तो क्या करेंगे, वर्कर रखेंगे, वर्कर के पास पैसा जाएगा, वर्कर के पास पैसा जाएगा, वर्कर जाके क्या करेगा, सामान खरीदेगा मार्केट में। सामान खरीदने पर क्या होगा, फिर से वो पैसा टैक्स के रूप में घूम फिर के कहाँ पर पहुँच जाएगा, उद्योगपति के पास, बैंकों के पास और आरबीआई के पास, गवर्नमेंट के पास। इसी को मार्केट कहा जाता है। यानी कि जैसे मान लो गवर्नमेंट है, आरबीआई है, आरबीआई ने बैंक को दिया हज़ार करोड़ रुपए, अब एसबीआई ने पाँच सौ पाँच सौ करोड़ करके दो उद्योगपतियों को बांट दिया। उद्योगपतियों ने क्या किया, दो फैक्ट्रियां लगाई, वहाँ पर वर्कर काम करेंगे, वर्कर को सैलरी दिया, उससे फिर से ये पूरा चक्र चलता रहता है। तो मार्केट उसी को कहा जाता है। तो मार्केट में अगर पैसे क्या सप्लाई ज़्यादा है, सप्लाई ज़्यादा है और वहाँ पर सेवा उपलब्ध नहीं है। सेवा बोले तो यानी कि भोजन उपलब्ध नहीं है उस मार्केट में, कपड़ा नहीं बन पा रहा है उस देश में, उस देश में गाड़ियाँ नहीं बन रही है, उस देश में कुछ भी नहीं हो रहा है, कोई सेवा नहीं मिल रहा है लोगों को, तो लोगों के पास पैसा पड़ा हुआ है तो क्या होगा, इन चीज़ों की कीमत बढ़ जाएगी। समझ रहे हो ना मैं क्या कह रहा हूँ, इनकी कीमत बढ़ जाएगी, इनकी कीमत बढ़ जाएगी। तो इसी को क्या कहा जाता है, इन्फ्लेशन कहा जाता है। टमाटर के उत्पादन कम होगा तो टमाटर की वैल्यू ज़्यादा हो जाएगी, टमाटर के उत्पादन ज़्यादा हो जाएगा तो टमाटर की उत्पादन गिर जाएगी। तो मुख्य रूप से मैंने क्या बोला कि जब पैसे की जाओ बहुत ज़्यादा देश में सप्लाई हो रही हो, मार्केट में सप्लाई हो रही हो, लेकिन उनका डिमांड नहीं बन पा रहा हो, यानी कि सेवाओं का, अगर आरबीआई ने सौ रुपये का नोट छापा है तो इस सौ रुपये के मूल्य का बाजार में कोई ना कोई सेवा जरूर उपलब्ध होनी चाहिए, नहीं तो ये सौ सौ रुपया जो है ये बेकार हो जाएगा। समझ में आ रही है ना बात मैं क्या कह रहा हूँ, ज़्यादा कॉम्प्लेक्स नहीं हो रहा। मुद्रास्फीति बहुत ही आसान है। मुद्रा का अगर मार्केट में ज़्यादा आ गई है तो उसको मुद्रास्फीति कहते हैं। जब भी किसी भी चीज़ की सप्लाई ज़्यादा हो जाती है तो उस चीज़ की वैल्यू कम हो जाती है, वही चीज़ है। सौ रुपये का आपने पिछले साल एक कपड़ा खरीदा, सौ रुपये का कपड़ा खरीदा पिछले साल, इस साल वो आपको कपड़ा पचास रुपये का मिल रहा है, तो आप क्या बोलोगे कि हमारे पैसे की वैल्यू परचेजिंग पावर बढ़ गई है। जो सामान मैंने पिछली बार सौ रुपये में खरीदा था, इस बार मैंने पचास रुपये में ही खरीद लिया, हमारे पैसे की वैल्यू तो दोगुनी हो गई है, बिल्कुल मजबूत हो गया हमारा पैसा। ओके, यहाँ तक बात समझ में आई। अब चलो कुछ क्वेश्चंस कराता हूँ मैं। मुद्रास्फीति है क्या, आई एन एफ लिख लेता हूँ मैं मुद्रास्फीति को। ओके, आई एन एफ देश में बढ़ी हुई है, किसको लाभ होगा? लाभ किसको? पहला, लोन देने वाला, लोन देने वाले को लाभ होगा। दूसरा, लोन लेने वाले को लाभ होगा। किसको लाभ होगा? तो पिछले वर्ष जब इसने लोन दिया था तब इसने सौ रुपये का लोन दिया था, उस समय सौ रुपये की वैल्यू सौ रुपये थी। आज जब वो लोन वापस करने जा रहा है तो इन्फ्लेशन के कारण, मुद्रास्फीति के कारण उस सौ रुपये की वैल्यू घटकर नब्बे रुपये हो गई है। अब आप बताओ मुझे, जिसने लोन दिया था क्या उसको फ़ायदा होगा? नहीं, उसको सौ के बदले नब्बे ही मिल रहे हैं। लेकिन जिसने लोन लिया था क्या उसको फ़ायदा होगा? हाँ, उसको तो बड़ा फ़ायदा होगा। उसने लिया सौ रुपये था, लेकिन वापस वो एक्चुअली में नब्बे रुपये ही कर रहा है। भले ही आज ये सौ रुपये दिख रहा हो, लेकिन एक्चुअली में इस सौ रुपये की वैल्यू आज क्या हो गई है, नब्बे रुपये हो गई है। पाँच साल पहले जब आप हज़ार रुपये जो लेके मार्केट में जाते होगे तो बहुत कुछ खरीद सकते थे। आज आप हज़ार रुपये लेके जाओगे तो मार्केट में दो ढंग का कपड़ा भी नहीं खरीद पाओगे। तो क्या हुआ है, पैसे की वैल्यू कम हो गई है। समझ रहे हो ना बात मैं क्या कह रहा हूँ? तो किसको नुकसान होता है मुद्रास्फीति में? तो लोन देने वाले को नुकसान होता है, बैंकों को नुकसान होगा, और आप अगर लोन लेंगे तो आपको फ़ायदा होगा।
है ना। अगर इन्फ्लेशन आ जाता है तो लोन लेने वाले को फ़ायदा होता है, और किसको नुकसान होता है ये मैं क्यों करा रहा हूँ, यूपीएससी क्वेश्चन करा रहा हूँ, आपको पता भी नहीं चला, आपको मैंने यूपीएससी का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करा दिया प्री का। अगला है कि और किसको नुकसान होता है, तो जिनका वेतन फिक्स होता है, वेतन निश्चित है जिनका, अर्थात यानी कि बीस हज़ार सैलरी मिल रही थी पिछले साल भी मान लो, और आज भी उसको बीस साल ही, बीस हज़ार ही मिल रही है, तो क्या होगा, क्या ये बीस हज़ार पिछले साल वाली बीस हज़ार के बराबर है क्या? नहीं है। आज इसकी वैल्यू लगभग अठारह हज़ार की हो गई, लेकिन है तो बीस हज़ार ही, क्योंकि महंगाई बढ़ गई है, महंगाई बढ़ गई है। आपकी सैलरी अगर मान लो मैंने दस हज़ार से बीस के कर दिया, मार्केट में हर चीज़ दो गुनी महंगी हो गई, दो गुनी महंगी हो गई, यानी कि इन्फ्लेशन हो गया। महंगी का मतलब, इन महंगाई का मतलब इन्फ्लेशन भी होता है, इन्फ्लेशन का मतलब महंगाई भी होता है। दो गुनी महंगी होगी, क्या इस सैलरी का बढ़ने का कोई परिणाम निकलेगा? नहीं। परिणाम कब निकलेगा? जब सैलरी तो बढ़ी है लेकिन मुद्रास्फीति, मुद्रास्फीति, मुद्रास्फीति उतना ही रहे, तभी सैलरी बढ़ने का लाभ मिलता है। ये सब क्वेश्चंस पूछते हैं, इसीलिए मैं आपको करवा रहा हूँ। इस वाले पर चलते हैं। आरबीआई ने पाँच सौ रुपये मार्केट में दे दिया है, यहाँ पर पाँच सौ रुपये है, बैंक में पहले ही आ चुका है। बैंक से आप गए, आपने सौ रुपये निकाला, क्या उससे मुद्रास्फीति बढ़ेगा? कुछ भी प्रभाव नहीं पड़ेगा। आरबीआई से तो पहले ही बैंक के पास ये पैसा आ चुका है, इससे कुछ भी प्रभाव नहीं पड़ेगा। पिछले साल यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछा कि आप जब अपने बैंक अकाउंट से एक लाख रुपए निकालते हो, आप जब अपने बैंक से एक लाख रुपए निकालते हो तो उससे इन्फ्लेशन पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो कुछ भी प्रभाव नहीं पड़ता है। आरबीआई से जब कोई मनी मार्केट में आ चुका है, उसके बाद वो सारे मनी है मार्केट में है, उसके बाद आप मार्केट में उसका कितना भी यूज करो उसका इन्फ्लेशन पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। समझ में आ गई बात मैं क्या कह रहा हूँ? इन्फ्लेशन यहाँ पर समझ में आ गया किसको लाभ होता है किसको नुकसान होता है। निश्चित वेतन वाले को, पेंशन वाले को, निश्चित इनकम वाले को भारी नुकसान होता है मुद्रास्फीति से। जिनका, जिन्होंने लोन लिया है उनको थोड़ा सा बेनिफिट मिलता है, क्योंकि उन्होंने सौ रुपये लोन लिया था उस समय, आज का वास्तविक मूल्य उस सौ रुपये का कितना हो गया है, तो सौ रुपये का पंचानवे रुपये नब्बे रुपये ही हो गया, इसलिए उनको बेनिफिट मिलता है। अब चलते हैं कि मुद्रास्फीति से थोड़ा सा पाँच मिनट बस लूँगा। मुद्रास्फीति से कुछ फायदे भी होते हैं। कल सौ रुपये की वैल्यू एक डॉलर कल था पचास का, आज एक डॉलर हो गया है अस्सी का। ये इसी को इन्फ्लेशन ही कहा जाता है। हमारा पैसा कमज़ोर हो रहा है ना, पैसे की कमजोरी जो होती है इसी को इन्फ्लेशन कहा जाता है। मुख्य रूप से इसी को समझना, महंगाई को इन्फ्लेशन कहा जाता है, पैसे की कमजोरी को इन्फ्लेशन कहा जाता है। अस्सी रुपये हो गई है। मान लो अमेरिका का कोई इंसान है, ए इंसान है, अमेरिका से आ रहा है भारत, ये, ये मान लो दो हज़ार दस है, ये है दो हज़ार बाईस। दो हज़ार दस में वो एक डॉलर लेके आया, पचास रुपये का सामान खरीदा, लेके चला गया, अपने देश में बेचा उसने। 2022 में वो भारत आया एक डॉलर लेकर, उसने अस्सी रुपये का सामान खरीदा। यानी कि मुद्रास्फीति जो होती है ये देश के एक्सपोर्ट को, यानी कि निर्यात जिसको बोलते हैं, उसको बढ़ाने का काम करती है। समझ में आ गई बात? देश के एक्सपोर्ट को, निर्यात को मुद्रास्फीति बढ़ाती है। आयात को, आयात क्या होगा? आयात का बिल बढ़ता है हमारा, हमारा जो व्यापार घाटा है वो बढ़ जाएगा, समझ रहे हो ना? क्योंकि पहले हम पचास रुपये दे के एक डॉलर का सामान खरीद लेते थे, आज हमें अस्सी रुपये उसी के लिए देना पड़ेगा एक डॉलर के सामान के लिए, हमारा जो नुकसान होगा, आयात का बिल बढ़ जाएगा, लेकिन एक्सपोर्ट इसमें ज़्यादा होता है देश से जब मुद्रास्फीति आती है। तो मुद्रास्फीति पर ही आज कंप्लीट करेंगे। उससे पहले मैं आपको एक वक्र करवा देता हूँ। एक भाई साहब हैं फिलिप्स, क्या नाम है? फिलिप्स नाम है। इन्होंने एक वक्र दिया, कर्व दिया, कर्व जिसको बोलते हैं। यहाँ पर लिख लो बेरोजगारी, यहाँ पर लिख लो इन्फ्लेशन। इन्होंने क्या बोला, ऐसे ये वक्र काम करती है। इन्होंने बोला कि जब इन्फ्लेशन बढ़ता है ना तो बेरोजगारी कम होती है, बेरोजगारी कम होती है। यही इन्होंने बोला कि इन्फ्लेशन जब बढ़ता है, मान लो महंगाई बढ़ी, आज जो सामान बिस्किट आपको दस रुपये का मिल रहा है, कल वो बारह रुपये का मिलने लग जाएगा, तो दो रुपये कंपनी को ज़्यादा मिल रहा है, तो कंपनी क्या करेगी, और ज़्यादा बिस्किट का प्लांट लगाएगी, और ज़्यादा बिस्किट के प्लांट लगाने से क्या होगा, नौकरियाँ मिलने लगेगी लोगों को, कुछ कुछ नौकरियाँ मिल सकती हैं। जैसे आज मान लो आपको कोई चीज़, कोई भी एक सामान, बॉल ले लो, एक एक बॉल ले लो, क्रिकेट बॉल है, वो बीस रुपये का मिल रहा है, दो महीने बाद, पाँच महीने बाद पच्चीस का मिलने लग गया, तो पाँच रुपये का बेनिफिट मिलेगा कंपनी को। तो कंपनी क्या करेगी, अलग अलग बॉल के प्लांट लगाएगी, खूब ज़्यादा उत्पादन बढ़ाएगी, उत्पादन बढ़ाने के लिए वर्कर्स को रखेगी, तो बेरोजगारी कम होगा। लेकिन ये क्या हमेशा के लिए होगा? नहीं। ये जो कब्र होता है ना, इसकी आलोचना इस मामले में की जाती है कि इसकी आलोचना की जाती है कि ये अस्थाई नहीं होता है, अस्थाई नहीं होता है, क्योंकि आज को हो सकता है ये पाँच रुपये ज़्यादा कमाए, लेकिन अगर ये ज़्यादा दिन तक रह गया तो ये पाँच रुपये जो कमाना है इसका बेकार हो जाएगा, क्योंकि मार्केट में उसको भी तो फिर खरीदने जाना पड़ेगा ना रॉ मटेरियल, बॉल बनाने के लिए वो भी तो रॉ मटेरियल खरीदने जाएगा, वहाँ भी तो महंगाई ज़्यादा मिलेगी ना। तो फिलिप्स वक्र को इसीलिए याद किया जाता है, इसीलिए इसको पढ़ा जाता है कि इसने एक थ्योरी दी थी, जो थ्योरी अपूर्ण थ्योरी है कि बेरोजगारी जो होती है वो कम हो जाती है जब मुद्रास्फीति मार्केट में बहती है। तो महंगाई एक निश्चित हद तक बढ़ेगी तो बेरोजगारी निश्चित रूप से कम होती है, क्योंकि कंपनीज को बेनिफिट होता है। लेकिन अगर ज़्यादा दिन तक वो बेरोज वो इन्फ्लेशन रहता है तो फिर बेरोजगारी की दर जो होती है वो बढ़ने लग जाती है, क्योंकि महंगी होने लग जाती हैं सब जगह चीज़ें। समझ में आ गई बात? तो आज मैंने आपको बेरोजगारी फिलिप्स वक्र बताया है।
मुद्रास्फीति मैंने भरपूर समझाने की कोशिश की है, नहीं समझ में आया होगा आप बताना, मैं अगली लेक्चर में फिर से इसको कंप्लीट कर दूंगा। बैंकिंग के मैंने आपको बता दिए, बैंकिंग क्या होता है, कैसे काम करता है, बैंक कैसे काम करते हैं, बैंकों के प्रकार मैंने पूरे बता दिए, आरबीआई और ये सब क्या कौन से अनुसूचित और गैर अनुसूचित बैंक जो होते हैं, सहकारी, सरकारी, आरआरबी, आरआरबी की स्थापना कब हुई, पचास पैंतीस पंद्रह का फॉर्मूला याद रखना, और बैंक की पूंजी क्या होती है, बैंक का कैपिटल क्या होता है और बैंक की लाइबिलिटी क्या होती है, सब बता दिया। यूपीएससी क्वेश्चन आपने सॉल्व किए हैं बहुत सारे, आज आपको पता भी नहीं चला होगा, जैसे लाइबिलिटी और कैपिटल यूपीएससी का क्वेश्चन है। ओके, तो वीडियो जैसा भी लगा हो जरूर बताना, और प्री की तैयारी जरूर ज़्यादा ही रखना, प्री के लिए पढ़ना, रोज़ एक टेस्ट तो कम से कम लगाना ही लगाना। इसलिए हम लोग क्या करेंगे ना, एक एक लेक्चर लेंगे रोज़ और रोज़ रोज़, और एक जो होता है वो एमसीक्यू हम लोग प्रैक्टिस करेंगे, जिससे हम लोगों का दोनों चीज़ तैयार रहे। Okay, thank you so much.